Hello students, welcome again to our channel. और इस वीडियो में अपन इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री चैप्टर से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेरिवेशन करने जा रहे हैं, that is relation between EMF and Gibbs free energy. EMF जिसको अपन शॉर्ट में ई सेल भी लिखते हैं, और जो गिब्स फ्री एनर्जी इसको अपन जी से सिंबलाइज करते हैं। इन दोनों के बीच में अपने को एक मैथमेटिकल रिलेशन इस्टेब्लिश करना है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री को आपको डेप्थ में समझना है तो ये वाला कॉन्सेप्ट समझना बहुत ज़रूरी है। सो I am expecting कि आप सब लोग ये वीडियो पूरा देखेंगे। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि जो अपने को रिलेशन डिराइव करना है ई सेल और गिब्स फ्री एनर्जी में, सबसे पहले अपन ये पता लगाते हैं कि इन दोनों क्वांटिटीज़ के बीच में रिलेशनशिप क्यों है, और उसके लिए अपने को जो अपना इलेक्ट्रोलाइटिक सेल होता है उसकी वर्किंग को एक बार फिर से देखना होगा। थ्रू ये जो डेनियल सेल आपके सामने बनाया हुआ है इसके थ्रू अपन ये चेक करेंगे कि इन दोनों क्वांटिटीज़ में रिलेशन क्यों है। सो, अगर अपन बात करें डेनियल सेल की तो इसमें अपने पास लेफ्ट हैंड साइड में एनोडिक कंपार्टमेंट है जहाँ पे ऑक्सीडेशन होता है, और इसमें एक जिंक की एक पीस डिप किया गया है Z N S O four, मतलब एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट में। और अगर अपन कैथोड की बात करें राइट हैंड साइड में, तो यहाँ पे रिडक्शन होता है जिसमें कॉपर को डिप किया गया है कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन में। ऑलराइट, अब अगर एनोड की बात करें तो यहाँ पे जो जिंक वाली जो स्ट्रिप है, ये वाली जो जिंक स्ट्रिप है, इसका ऑक्सीडेशन होगा और इसकी वजह से जिंक प्लस टू कन्वर्ट होगा और ये दो इलेक्ट्रॉन्स रिलीज करेगा। यहाँ पे जो जिंक ने दो इलेक्ट्रॉन्स रिलीज किए हैं, ये इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएंगे? जहाँ पे इनकी आवश्यकता होगी, ज़रूरत होगी, और इनकी ज़रूरत है रिडक्शन के लिए, यानी कैथोड वाले हाफ में। तो इलेक्ट्रॉन यहाँ से ट्रेवल करते हुए, यहाँ से ट्रेवल करते हुए ये अपने कैथोड वाले हाफ में पहुँचेंगे। तो यहाँ पे जो दो इलेक्ट्रॉन पहुँचे हैं, इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कैसा होता है? नेगेटिव चार्ज। तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो इलेक्ट्रो, ये अपना जो इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन है यहाँ से कॉपर प्लस टू को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेंगे। अब अपन देखेंगे कि भाई यहाँ पे कॉपर प्लस टू कहाँ से आया, तो अपने पास कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन था। तो कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन में क्या होगा? कॉपर प्लस टू होगा और sulphate S O four minus two होगा। तो जो दो इलेक्ट्रॉन का नेगेटिव चार्ज था, उन्होंने कॉपर प्लस टू के पॉजिटिव चार्ज को अपनी तरफ अट्रैक्ट करके वो अपने पास में ले आए। फिर जो कॉपर प्लस टू है वो ये दो इलेक्ट्रॉन्स जो कि असल में कहाँ से आए थे, एनोड वाले हाफ से आए थे, इन दोनों इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट करेगा और अपना रिडक्शन कर लेगा और वो कॉपर सॉलिड में कन्वर्ट हो जाएगा।
सो अपन देख पा रहे हैं कि जिंक के ऑक्सीडेशन से जो दो इलेक्ट्रॉन्स रिलीज हुए थे वो इलेक्ट्रॉन्स ऑटोमेटिकली मतलब स्पॉन्टेनियसली वो कहाँ पे पहुँच गए, वो कैथोड में, क्योंकि कैथोड में इन इलेक्ट्रॉन्स की ज़रूरत थी। क्या ज़रूरत थी? कॉपर प्लस टू को रिड्यूस करने की। सो अपन एक चीज़ यहाँ से क्लियरली कंक्लूड कर सकते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो स्पॉन्टेनियसली फ्लो करते हुए एनोड से कैथोड की तरफ आ रहे हैं। इलेक्ट्रॉन्स यानी कि चार्ज फ्लो कर रहा है। जब भी चार्ज फ्लो करता है तो कोई ना कोई वर्क होता है और उसको अपन बोलते हैं इलेक्ट्रिकल वर्क। तो यहाँ पे चार्ज फ्लो हो रहा है, इसका मतलब यहाँ पे वर्क हो रहा है और इस वर्क को अपन क्या बोलेंगे? Electrical work. सो इसको मैंने सिंबलाइज कर दिया डब्ल्यू इलेक्ट्रिकल वर्क। और इलेक्ट्रिकल वर्क किसके बराबर होता है? Charge multiplied by potential difference. So अपन ये क्लियरली देख सकते हैं कि यहाँ पे चार्ज फ्लो हुआ है, इसका मतलब यहाँ पे कोई ना कोई पोटेंशियल डिफरेंस जरूर जनरेट हुआ है। और वो पोटेंशियल डिफरेंस असल में अपना क्या है? EMF है, जिसको अपन शॉर्ट में ई सेल लिख रहे हैं। तो इलेक्ट्रिकल वर्क किसके बराबर हो जाएगा? Charge multiplied by E cell. ये इलेक्ट्रिकल वर्क यहाँ पे हुआ है। और अगर अपन बात करें कि यहाँ पे एक जनरल अजम्पशन के लिए अपन मान लेते हैं यहाँ पे एन इलेक्ट्रॉन्स फ्लो किए हैं, तो जो ये वर्क किया गया है वो कितने इलेक्ट्रॉन्स पे है? एन इलेक्ट्रॉन्स पे ये वर्क किया गया है। अब अपन जानना चाहते हैं ये वर्क आया कहाँ से। ये वर्क बेसिकली यहाँ पे जो केमिकल रिएक्शन हो रही है, जिंक का ऑक्सीडेशन और कॉपर का रिडक्शन, ये वाली जो केमिकल रिएक्शन हो रही है इसकी वजह से यहाँ पे वर्क हुआ है। इसका मतलब जो वर्क हुआ है वो रिएक्शन ने किया है। और ये वाली जो रिएक्शन है वो स्पॉन्टेनियस है, क्योंकि ये रिएक्शन अपने आप हुई है, अपन ने इस रिएक्शन को करवाने के लिए कोई भी एक्सटर्नल हेल्प नहीं की है। सो, अपन ये कंक्लूड कर सकते हैं कि यहाँ पे जो रिएक्शन हुई है वो एक स्पॉन्टेनियस यानी अपने आप होने वाली रिएक्शन है। और अपने थर्मोडायनेमिक्स में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वेरिएबल पढ़ा है गिब्स फ्री एनर्जी, और उसके बारे में अपन बोलते हैं कि जो गिब्स फ्री एनर्जी होती है डेल्टा जी, वो स्पॉन्टेनियस रिएक्शन के लिए नेगेटिव होती है। मतलब change in Gibbs free energy for spontaneous reaction is negative. इसका मतलब क्या है कि जो गिब्स फ्री एनर्जी इनिशियल थी उसको अपन जी वन बोलते हैं। इस रिएक्शन के लिए कुछ टाइम बाद में ये गिब्स फ्री एनर्जी हो गई लेट सपोज जी टू, और जो जी टू है वो जी वन से लेस है। इसका मतलब change in Gibbs free energy जिसको अपन लिखेंगे G two minus G one, वो क्या होगा अपना negative which is delta G. तो ये जो गिब्स फ्री एनर्जी डिक्रीज हो गई है वो कहाँ गई है? वो एक यूजफुल वर्क को करने के लिए यूज हो गई है। क्योंकि आपने ये भी सुना होगा थर्मोडायनेमिक्स में कि जो डेल्टा जी है Change in Gibbs free energy for a reversible reaction at constant temperature and pressure is equals to maximum useful work, maximum useful work done by that reaction. मतलब कांस्टेंट टेम्परेचर प्रेशर की जब कंडीशन होती है तब एक स्पॉन्टेनियस रिएक्शन की change in Gibbs free energy work done के बराबर होती है। तो जो गिब्स फ्री एनर्जी डिक्रीज हुई है वो किसमें कन्वर्ट हो गई है, वो वर्क में कन्वर्ट हो गई है। और वो वर्क कौन सा था, यूजफुल वर्क कौन सा था, वो इलेक्ट्रिकल वर्क था, इलेक्ट्रिकल वर्क था। सो अपने को ये चीज़ समझ में आई, ध्यान से देखना, ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो गिब्स फ्री एनर्जी में डिक्रीज हुआ है कौन सी रिएक्शन के लिए, स्पॉन्टेनियस रिएक्शन के लिए जो गिब्स फ्री एनर्जी में डिक्रीमेंट हुआ है वो किसमें कन्वर्ट हो गया है, यूजफुल वर्क में। जितनी गिब्स फ्री एनर्जी डिक्रीज हुई है वो अमाउंट यूजफुल वर्क में कन्वर्ट हो गई है। और यहाँ पे इस सेल में यूजफुल वर्क क्या है, इलेक्ट्रिकल वर्क, चार्ज को फ्लो करवाने वाला वर्क। इसलिए अपन एक रिलेशन स्टेब्लिश कर चुके हैं कि change in Gibbs free energy is equals to work electrical, electrical work के ये बराबर है। और इलेक्ट्रिकल वर्क अपने देखिए यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे क्या लिखा है, इलेक्ट्रिकल वर्क किसके बराबर है, Q into E cell या फिर Q into potential difference. और पोटेंशियल डिफरेंस जो क्रिएट हुआ है उसी को अपन EMF of cell बोल रहे हैं। सो इसको अपन ने लिख दिया Q charge multiplied by E cell. So ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिलेशन आ गया है। अब अपने अपन फाइनल रिलेशन की तरफ जाना चाहेंगे। I think guys आपको यहाँ तक सब कुछ समझ में आ गया होगा। अपने फाइनल डेरिवेशन की तरफ जाते हैं। अपना जो रिलेशन है वो आ चुका है, डेल्टा जी और ई सेल के बीच में एक मैथमेटिकल रिलेशन आ गया है। अब अपन अज्यूम करते हैं कि ये वाली जो रिएक्शन हो रही है, let's suppose यहाँ पे एन इलेक्ट्रॉन्स फ्लो कर रहे हैं, राइट। जो स्पॉन्टेनियस वर्क किया है इस रिएक्शन ने, उसकी वजह से let's suppose N mole of electrons flow किए हैं। So N mole of electrons पे टोटल चार्ज एक बार अपन कैलकुलेट करते हैं, total charge on N mole of electron. इसके लिए अपन क्या करते हैं, सबसे पहले वन मोल इलेक्ट्रॉन्स पे अपन चार्ज कैलकुलेट करते हैं। सो वन मोल इलेक्ट्रॉन्स पे चार्ज कैसे कैलकुलेट करेंगे, वन मोल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, एवोगैड्रो नंबर के बराबर into ten raise to power twenty three. और एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना होगा, one point six into ten raise to power minus nineteen coulombs. और ये किसमें होता है, नेगेटिव में होता है। अगर इसको अपन सॉल्व करेंगे तो ये वैल्यू आएगी nine six four eight five coulombs.
और ये क्या है, वन मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पे टोटल चार्ज है जो एक कांस्टेंट है, और इसको अपन बोलते हैं Faraday. One faraday is total charge in coulombs on one mole of electrons. Alright, so one mole of electrons पे टोटल चार्ज कितना हुआ, वन फेराडे। तो एन मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पे टोटल चार्ज कितना हो जाएगा, एन इंटू फेराडे। सो अपन ने डेल्टा जी वाला जो ये रिलेशन, ये वाला जो रिलेशन था इसको अपन आगे बढ़ाते हैं। Delta G equals to Q, total charge. Total charge किसके बराबर हो गया, N into F. N mole of electrons flow किए हैं, F one mole of electron पे चार्ज है, तो एन मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन पे टोटल चार्ज हो गया एन एफ, ये तो हो गया टोटल चार्ज। और मल्टीप्लाई किससे करेंगे इसको अपन, ई सेल से। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखिए, ये वाला चार्ज किस में आएगा, नेगेटिव में, क्योंकि ये किस पे चार्ज है, इलेक्ट्रॉन्स पे। सो यहाँ पे मैं एक नेगेटिव लगा देता हूँ। ये नेगेटिव क्यों आया, इलेक्ट्रॉन्स पे टोटल चार्ज की वजह से। सो जो डेल्टा जी का रिलेशन था वो आ गया अपने पास minus N F into E cell, और यही रिलेशन अपने को डिराइव करना है। अब अपन देखते हैं कि लेट्स सपोज ई सेल की वैल्यू पॉजिटिव है। अगर ई सेल की वैल्यू पॉजिटिव है तो ये वाला जो राइट हैंड साइड का एक्सप्रेशन है इसकी वैल्यू नेगेटिव होगी और डेल्टा जी नेगेटिव हो जाएगा। और अपने को पता है डेल्टा जी नेगेटिव होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? क्योंकि अपन ने जो, अ, डेनियल सेल की जो रिएक्शन देखी है वो एक स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है, और स्पॉन्टेनियस रिएक्शन के लिए change in Gibbs free energy हमेशा कैसा होता है, नेगेटिव। इसका मतलब ये है कि इस टाइप के सेल में जहाँ पे स्पॉन्टेनियस रिएक्शन होती है, ऐसे सेल को अपन बोलते हैं गैल्वेनिक सेल। तो गैल्वेनिक सेल का जो EMF होगा उसकी वैल्यू कैसी होनी चाहिए, पॉजिटिव होनी चाहिए। I think ये आपको समझ में आ गया होगा। अब लेट्स सपोज जो भी अपन कंडीशंस की बात कर रहे हैं, जो भी यहाँ पे इस रिएक्शन में कंडीशन है, लेट्स सपोज वो स्टैंडर्ड कंडीशन है, लेट्स सपोज वो स्टैंडर्ड कंडीशन है। स्टैंडर्ड कंडीशन के बारे में अगर अपन बात करें तो स्टैंडर्ड कंडीशन वो होती हैं जब अपनी जो कॉन्सेंट्रेशन है वो मोलर कॉन्सेंट्रेशन हो, जितने भी स्पीसीज इन्वॉल्व हैं, चाहे कॉपर प्लस टू हो चाहे जिंक प्लस टू हो, अगर इनकी कॉन्सेंट्रेशन वन मोलर है, या फिर अगर किसी सेल में गैस भी अपन ने काम ली है, अगर उसका प्रेशर वन बार है, तो अपन बोलते हैं कि जो भी कंडीशन है वो अपनी स्टैंडर्ड कंडीशन है। टेम्परेचर पे कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है स्टैंडर्ड होने के लिए। सो स्टैंडर्ड कंडीशन में अगर इस सेल के लिए अगर अपन डेल्टा जी लिखेंगे तो उसको लिखेंगे delta G naught, which is change in Gibbs free energy at standard condition.
is equals to minus N F into E naught cell. अब ये ई not cell क्या है? ये EMF at standard condition पे। तो स्टैंडर्ड कंडीशन पे अपना ये रिलेशन हो जाएगा, और अगर स्टैंडर्ड कंडीशन नहीं है तो अपना ये वाला रिलेशन हो जाएगा। सो गाइस, इस रिलेशन पे पूरा इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के कॉन्सेप्ट बेस्ड होते हैं। तो अपने को ये चीज़ समझ में आ गई है कि जो गिब्स फ्री एनर्जी है और जो EMF है, इन दोनों में क्या रिलेशन है। सो I think आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। मैं इसको एक बार जल्दी से कंक्लूड कर देता हूँ सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। सबसे पहले अपन ने EMF और गिब्स फ्री एनर्जी बीच में रिलेशन डिराइव करने की कोशिश की। अपन ने उसके लिए एग्जाम्पल लिया एक इलेक्ट्रोलाइटिक सेल का, जो कि यहाँ पे है एक डैनियल सेल। डैनियल सेल में अपन ने देखा कि एक स्पॉन्टेनियस रिएक्शन हो रही है और स्पॉन्टेनियस रिएक्शन की वजह से इलेक्ट्रॉन्स अपने आप फ्लो कर रहे हैं। अगर इलेक्ट्रॉन्स अपने आप फ्लो कर रहे हैं तो यहाँ पे कोई ना कोई वर्क हो रहा है, and that work is electrical work, और इसको अपन ने Q into E cell लिखा। अब ये जो इलेक्ट्रिकल वर्क है वो कहाँ से आ रहा है? ये वो इस रिएक्शन से आ रहा है। और इस रिएक्शन में कहाँ से आ रहा है? कि ये स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है, इसलिए इसकी गिब्स फ्री एनर्जी डिक्रीज हो रही है, और जितनी इसकी गिब्स फ्री एनर्जी डिक्रीज होगी वही एनर्जी कन्वर्ट हो जाएगी किस में? इलेक्ट्रिकल वर्क में। और इसीलिए अपन ने ये वाला रिलेशन लिखा कि change in Gibbs free energy is equals to useful work, और वो यूजफुल वर्क क्या था? Electrical work. और यहाँ से अपना जो रिलेशन है वो आ गया डेल्टा जी का minus N F E cell. और स्टैंडर्ड कंडीशन के लिए standard change in Gibbs free energy is equals to minus N F E naught cell. अब यहाँ पे ये जो एन है ये क्या है? ये number of moles of electrons हैं। और ये कैसे कैलकुलेट किए जाएंगे? जब अपन ये रिडॉक्स रिएक्शन यहाँ पे अपन देख रहे थे, तो यहाँ पे अगर इस रिडॉक्स रिएक्शन को ऐड किया जाएगा तो ये रिएक्शन क्या बनेगी? Zinc plus copper plus two is changing into Z N plus two and copper. So यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन्स जब इस दोनों रिएक्शन को ऐड किया गया तो दोनों इलेक्ट्रॉन्स कैंसिल आउट हो गए। सो जितने इलेक्ट्रॉन्स कैंसिल आउट होते हैं वही अपना एन है। तो यहाँ पे इस रिएक्शन के लिए एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी? टू। सो ऐसे ही कोई भी रिएक्शन हो उसके लिए अपन एन कैलकुलेट कर सकते हैं। फेराडे की वैल्यू कांस्टेंट होती है, one farad is nine six four eight five coulombs. अगर आप जल्दीबाजी में हैं, अप्रोक्सीमेटली यूज़ कर सक-, करना चाहते हैं तो nine six five double zero coulombs use कर सकते हैं, which is charge on one mole of electrons. तो फेराडे की वैल्यू कांस्टेंट होगी, वो आप यहाँ पे रख सकते हैं। एन की वैल्यू कैसे कैलकुलेट करते हैं मैंने बता दी है। सो यहाँ से इस रिलेशन पे बेस्ड बहुत सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में हो सकते हैं। So guys this is it in this video. I hope यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट अपन ने एक्सप्लेन किया है सबको समझ में आया है।
अगर कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आया है तो आप कमेंट करके और कुछ भी पूछ सकते हैं। प्लस इस वीडियो को एक बार फिर से देखेंगे तो कॉन्सेप्ट की क्लियरिटी बहुत अच्छे से हो जाएगी। This is it in this video. Thank you very much.